देखो बच्चों, आज हम शुरू करते हैं electric dipole. Electric dipole का मतलब होता है दो चार्जेस है जिनका मैग्नीट्यूड सेम है, पर एक प्लस में और एक माइनस में, और वो एक स्मॉल डिस्टेंस से सेपरेट है। जैसे यहाँ पे माइनस क्यू और प्लस क्यू, और ये दोनों सेपरेट है ए और ए, टू ए डिस्टेंस से, ठीक है। ये इसका सेंटर हो गया, ठीक है। तो pair of equal and opposite charge fix at small distance. देखो बच्चों, बहुत सारे मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जो पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं, जिनके अंदर दो पोल होते हैं, जैसे एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। जैसे एच सी एल हो गया, ये एक पोलर मॉलिक्यूल्स है। वाटर हो गया, वाटर भी एक पोलर मॉलिक्यूल्स है, और पोलर होने की वजह से इनके अंदर एक खास प्रॉपर्टी आ जाती है। वो तो खैर केमिस्ट्री में पढ़ोगे आप, पर हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको इस electric dipole की स्ट्रेंथ निकालनी है कि ये कितना स्ट्रेंथ है, ठीक है। तो dipole मोमेंट एक टर्म होती है जो क्या हम बताती है हमको, वो बताती है कि ये dipole कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो गिव स्ट्रेंथ ऑफ dipole, और उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, जो हमारा dipole मोमेंट होता है वो होता है प्रोडक्ट ऑफ चार्ज, magnitude चाहिए हमको सिर्फ, और इन दोनों चार्ज के बीच की डिस्टेंस, तो इनके बीच की डिस्टेंस कितना है, टू ए, ठीक है। तो ये हमको dipole मोमेंट क्या बताता है, स्ट्रेंथ, कि ये dipole कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, इसकी ऐसा यूनिट होती है, चार्ज की ऐसा यूनिट होती है कुलाम, और ए की, ए यहाँ पे डिस्टेंस है तो मीटर, कुलाम मीटर। अच्छा, dipole एक वेक्टर क्वांटिटी है और इसकी जो डायरेक्शन होती है वो minus Q to plus Q होती है, ठीक है। तो dipole मोमेंट की डायरेक्शन क्या होती है, minus Q to plus Q, ठीक है। अब नेट चार्ज की बात करें, अगर हम इसका ओवरऑल चार्ज देखें, जैसे कि मैंने पहले ही क्लास में बताया था, अगर नेट चार्ज निकालना होता है एक बॉडी का तो कैसे निकालते हैं, उसके सभी चार्जेस को ऐड कर देते हैं उनके साइन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस क्यू प्लस क्यू करोगे तो नेट चार्ज कितना आएगा, जीरो। तो किसी dipole का नेट चार्ज होता है जीरो, पर electric field जीरो नहीं होती। नेट चार्ज जीरो होने का मतलब ये नहीं है कि electric field जीरो होती है, ठीक है। जैसे ये हमारा वाटर मॉलिक्यूल्स है, यहाँ पे ऑक्सीजन है, दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं इस तरफ, तो हाइड्रोजन यहाँ पे होते हैं प्लस में और ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज होता है नेगेटिव। तो dipole मोमेंट किधर से किधर जाता है, नेगेटिव टू पॉजिटिव। तो ये हो गई dipole मोमेंट की डायरेक्शन। अब बच्चों देखो, electric field की बात करें, इधर मैंने पॉजिटिव चार्ज रखा, जैसे कि इधर रखा हुआ है, इधर नेगेटिव तो इधर नेगेटिव। ये देखने में तुमको थोड़ा सा उल्टा लगेगा, पर मैंने इसी के अकॉर्डिंग इसको बनाया। तो लाइन्स जाती है पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो इलेक्ट्रिक लाइन्स जा रही है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। अच्छा बच्चों, एक बात देखो, ये पॉइंट जो होता है, इस पॉइंट को कहते हैं हम एक्सियल पॉइंट, ओ इसको कहते हैं equitorial पॉइंट, equitorial, ठीक है। इस पॉइंट को कहते हैं हम equitorial पॉइंट, और यहाँ पे एक पॉइंट है, इसको कहते हैं एक्सियल पॉइंट, ठीक है। अब हमें क्या करना है, कैलकुलेट करके बताना है इस पे जो electric field होती है उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है और डायरेक्शन क्या होती है, और इस पॉइंट पे कितना मैग्नीट्यूड होता है electric field का और डायरेक्शन कितनी होती है। हमको ये दो केस करने हैं और एक तीसरा केस हमको एक किसी रैंडम पॉइंट पे भी हमको निकाल के बताना है, वो हम बाद में करेंगे। अच्छा बच्चों, यहाँ पे देखो equitorial पॉइंट पे डायरेक्शन क्या है इसकी, लेफ्ट की तरफ, क्योंकि अगर यहाँ पे टेंजेंट हम ड्रॉ करेंगे तो लेफ्ट की तरफ आएगा। तो electric field पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो वो पॉइंट पे जो टेंजेंट है हमको डायरेक्शन बताता है electric field की। उसी तरह एक्सियल पॉइंट पे डायरेक्शन क्या है, राइट की तरफ। ये हम अब अभी प्रूव करेंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट पे राइट की तरफ और इसमें लेफ्ट की तरफ। अब बच्चों देखो, एक dipole है और इसका dipole मोमेंट है नेगेटिव टू पॉजिटिव। अब हम सबसे पहले एक्सियल पॉइंट पे निकालते हैं electric field की स्ट्रेंथ कितना है। ई वन, ई वन हो गई प्लस चार्ज की वजह से, क्योंकि प्लस चार्ज है तो away from the point. Negative की वजह से electric field आएगी अंदर की तरफ, तो जो नेट electric field है वो देखो, ये चार्ज पास में है तो इसका इम्पैक्ट ज़्यादा होगा इस पॉइंट पे, इस चार्ज का इम्पैक्ट कम होगा। तो जो नेट electric field आएगी हमारी E one minus E two, क्योंकि ई वन जो है वो ग्रेटर देन है ई टू से, ठीक है। तो जो नेट आएगा हमारा E one minus E two. तो अब हमें वही कैलकुलेट करना है। तो due to plus Q charge, तो ई वन आ जाएगा हमारा, देखो बच्चों मैं के ले लेता हूँ, one by four pi epsilon naught की जगह मैं के मान लेता हूँ, क्योंकि इसको बार बार लिखना पड़ेगा, इसलिए मैं के ही मान लेता हूँ। चार्ज हो गया हमारा क्यू। अच्छा, ये वाली डिस्टेंस कितना है, ये कंप्लीट डिस्टेंस कितना है एक्स, पर एक्स में से अगर ए माइनस करेंगे तो x minus a whole square, ठीक है। उसी तरह ड्यू टू माइनस क्यू, तो ई टू आ जाएगा हमारा के क्यू। अब ये वाला चार्ज कितना दूर है इस पॉइंट से, एक्स प्लस ए, तो x plus a whole square, ठीक है। इसका डिनोमिनेटर ज़्यादा है तो ई टू की वैल्यू कम होगी, इसका डिनोमिनेटर कम है तो वैल्यू ज़्यादा है। तो अब हमको निकालनी है नेट, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा E one minus E two. अब बच्चों देखो के क्यू और के क्यू ये दोनों में ही कॉमन है, तो हम क्या करेंगे, इसको बाहर ले लेंगे, अंदर सिर्फ बचेगा हमारा x minus a whole square minus x plus a whole square, ठीक है, अब हम इसको सोल्व करना है, तो ई नेट आ जाएगा हमारा के क्यू। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो बच्चों, A minus, uh, X minus A, X plus A, तो उसमें हमारी आइडेंटिटी लगेगी। वो आइडेंटिटी क्या होती है, A minus B, A plus B, तो A square minus B square हम ये लिखते हैं। तो इन दोनों को हम क्या लिख सकते हैं, A square minus, uh, X square minus A square whole square. ठीक है, उसी तरह क्योंकि दोनों अलग अलग है तो इसकी मल्टीप्लाई इधर और इसकी इस तरफ, तो यहाँ हो जाएगा X plus A whole square, X minus A whole square. ठीक है, चलो अब आते हैं यहाँ पे के क्यू। अब बच्चों इसमें भी तो आइडेंटिटी लग सकती है। इस टर्म को पूरी को मानो ए और इस टर्म को मानते हैं पूरा बी, तो A square minus B square का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो एक बार इन दोनों को हम प्लस करके लिखेंगे और एक बार दोनों को माइनस करके, तो इस वाले टर्म को माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस ए प्लस ए और नीचे रहेगा हमारा same X square minus A square whole square. अच्छा देखो बच्चों, अब यहाँ पे कुछ चीज़ें कट जाएंगी, जैसे हाँ ए से ए कैंसिल और इसमें एक्स से एक्स कैंसिल, तो ई नेट आ गया हमारा के क्यू। यहाँ पे एक्स और एक्स, यहाँ पे हो गया टू एक्स, और ए और ए यहाँ पे हो गया two A, divide by X square minus A square whole square. ठीक है बच्चों, अब देखो हम क्या करते हैं कि क्यू और टू ए, क्यू और टू ए मिलके क्या बनाते हैं, पी, dipole मोमेंट। तो जो ई आ जाएगा हमारा, ई नेट ये आ जाएगा, एक काम करते हैं इस टू को ले लेते हैं बाहर, two K P divide by X square minus A square whole square. ठीक है, तो कितना आया है हमारा ए नेट, ये आया है हमारा two K P X square minus A square, यहाँ पे एक्स भी है स्क्वायर। ठीक है, अब देखो बच्चों, अगर मैं एक काम करता हूँ, अगर एक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा है ए से, तो ए स्क्वायर को हम क्या करेंगे, नेग्लेक्ट, क्योंकि अगर ए काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है तो उसको नेग्लेक्ट कर देंगे। तो हमारा ई नेट बनेगा two K P X divide by X raise to power four, एक पावर कम हो जाएगी तो यह आ जाएगा हमारा two K P divide by X raise to power three. तो ये आ गया हमारा एक्सप्रेशन।
अच्छा, इसी को हम क्या मानते हैं, एक्सियल। तो आ, इसी को हम क्या लिख सकते हैं, ई ए भी लिख सकते हैं क्योंकि एक्सियल पॉइंट पे है, ठीक है। अब देखो बच्चों, जैसे कि ये जो डायरेक्शन, इसी डायरेक्शन क्या है, आ, बाहर की तरफ, ठीक है, और इसका मैग्नीट्यूड कितना है वो हमने अभी निकाला था। आ, इसका ओवरऑल मैग्नीट्यूड आया है हमारा two K P divide by X cube, ठीक है। अब देखो बच्चों, electric field at equatorial point on dipole, ये हमारा dipole वही है, यहाँ पे ए और ए। अच्छा, इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे एक पॉइंट है पी, और यहाँ पे हमको electric field निकालनी है, ठीक है। अच्छा, इससे पहले देखो बच्चों हमने क्या किया था, इससे पहले ये देखो, अभी एक्सियल पॉइंट पे हमने क्या निकाली, electric field बाहर की तरफ ही निकली है वो। अब equitorial पॉइंट पे electric field की डायरेक्शन क्या है, बिल्कुल इसके dipole के पैरेलल, वो भी लेफ्ट की तरफ। बस हमको क्या करना है, इसका मैग्नीट्यूड बताना है कितना होगा, ठीक है। तो चलो इसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं। अब देखो बच्चों, आ, ये वाली डिस्टेंस कितना होगी, ये जो है आ, ये लिख लीजिए हमारी पाइथागोरस से under root x square plus A square, और ये वाली डिस्टेंस भी सेम ही होगी, तो under root x square plus A square, ठीक है। अब देखो दोनों सेम डिस्टेंस पे है तो दोनों का सेम इम्पैक्ट पड़ेगा, तो दोनों की जो electric field है उसकी जो वैल्यू होगी वो सेम होगी। इसका मतलब ई वन और ई टू दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा, तो इसका मैग्नीट्यूड मैं मान लेता हूँ ई, ठीक है। अब मुझको सॉल्व करना है। दूसरी बात, क्योंकि चलो ठीक है पहले ई निकालते हैं। ई क्या हो जाएगी, के क्यू, डिस्टेंस कितना है ये, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो x square plus A square, ये तो गई electric field. पर देखो ये दोनों डायरेक्शन इसकी वैल्यू हो गई ये, पर वेक्टर सम कहाँ, इसका जो वेक्टर है वो जाएगा इस तरफ। तो देखो बच्चों इस electric field का कोस कंपोनेंट भी इधर आएगा, इस electric field का कोस कंपोनेंट भी इधर आएगा, ठीक है। तो जो नेट electric field है वो होगी हमारी टू ई कोस थीटा, ठीक है। अब वैल्यूज पुट कर देते हैं, टू के की वैल्यू रखेंगे K Q x square plus A square. अच्छा, कोस थीटा कैसे निकालेंगे, इस वाले एंगल से, बेस डिवाइड बाय हाइपोटेनस, तो बेस हमारा है ए और हाइपोटेनस है एक्स स्क्वायर माइनस और प्लस ए स्क्वायर।
तो ये आ जाएगा हमारा। अच्छा देखो बच्चों, क्यू और टू ए को क्या मानते हैं, पी, dipole मोमेंट। तो के पी डिवाइड बाय इस पूरे की पावर वन है और इसकी वन बाय टू, तो टोटल पावर हो जाएगी इसकी थ्री बाय टू। अब सेम वही चीज़ करते हैं जो अभी हमने थोड़ी देर पहले की थी। अगर ए यहाँ पे ए को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ए जो है इससे काफ़ी ज़्यादा बिगर है एक्स, तो ए स्क्वायर को कर सकते हैं हम नेग्लेक्ट, तो हमारा एक्सप्रेशन हो जाएगा equal to K P X cube, ठीक है। और यही हमारा equitorial पॉइंट पे है, equitorial, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड कितना आ गया, इतना, तो ये मैग्नीट्यूड आया हमारा के पी एक्स क्यूब, ठीक है। और डायरेक्शन क्या होगी इसकी, लेफ्ट में। तो ये हो गया हमारा एक्सप्रेशन equitorial पॉइंट का। अच्छा बच्चों एक, एक चीज़ याद रखो, जो एक्सियल पॉइंट पे dipole आया है, हाँ, dipole electric field आई है, और जो इक्वेटोरियल, equitorial पे आई है, इन दोनों में क्या सिमिलैरिटी है, बस ये डबल है, इसकी जो वैल्यू यहाँ पे टू है और यहाँ पे टू नहीं है। तो इसका मतलब जो एक्सियल पोल पॉइंट पे electric field आती है उसका मैग्नीट्यूड डबल होता है, सेम उसी डिस्टेंस को अगर हम equitorial पे रखें, ठीक है। एक्स डिस्टेंस पे अगर एक्सियल पॉइंट पे रखोगे पॉइंट, तो जो उसका मैग्नीट्यूड आएगा electric field, अगर यहाँ पे दस आती है टेन न्यूटन पर कूलाम, तो इधर कितना आएगी फाइव, अगर इस पॉइंट पे ट्वेंटी है तो इधर आएगी टेन, तो जस्ट हाफ हो जाएगी, ठीक है। तो ये, ये वाला रेशो भी याद रखना, आ, electric field axial divide by electric field equatorial, इन दोनों का जो रेशियो होता है वो होता है टू। तो एक्सियल पॉइंट पे जो स्ट्रेंथ होती है वो डबल होती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फाइनल एक्सप्रेशन, ठीक है बच्चों।